जिस रूम में लेटरीन बात्रूम दोनों है रूम बड़ा बड़ा बना हुआ है तो उसमें अगर हम नमाज पढ़ना चाहें तो क्या पढ़ सकते हैं जो अटेक्स बात्रूम होता है शायद आप उसकी बात कर रहे हैं नहीं रूम के अंदर दोनों चीज़ा हैं बात्रूम में कोई कैसे सोएगा वह तो उसका कमरा अलग होता है दर्वाजा होता है जैसे आप जो आज कर जो चल लेंदा बड़े बड़े रूम चल लें तो उसी में एक गेट होता है उसका मसलन इस तरीके के उसमें सुनिये जैसे यह अभी कमरा है मैं इसमें बेटा हुआ हूँ यह कमरा है किसी से मतसी एक दरवाजा होता है ना इसा पूरा कमरा हुआ है और एप पूरे में मेरा भीड लगा हूआ है और यहीं होता है लेंदे जो होता है उसका दर्वाजा होता है आपने दर्माजा बंद किया वो अलग कमरा हो गया आप अपने बेट्रूम में नमाज पढ़िए आपके बेट्टे जामने वह जो है शावर लगा होता है ने ने जजाक अला खेरा तो